एक तरफ विकास की और हम बल दे रहे हैं हिमाचल की सरकार और दिल्ली की सरकार हिमाचल को डबल एंजीन की ताकत मिली है और डबल एंजीन की ताकत मिली है तो बड़े बड़े पहड़ों पर भी विकास को बड़ी तेजी से ले जा सकते हैं इस काम पहल लगे हैं लेकिन साथ साथ देश में जो गलत होता रहा है जो लूट चलाई गई है खजाने को अपने नीजी उप्योग के लिए उप्योग किया गया है उसके खिलाब मैं एक लड़ाई छेड़ी हुई है और आपके आशिरवाद से यह लड़ाई छेड़ने वाला मोदी लड़ाई छोड़ने वाल नहीं है आप हैरान हो जाएंगे हमने अब डारेक बेनिफिट ट्रांस्पर करना शुरू किया सरकार जो पैसे हैं जो हकदार है उसके खाते में सीधे जाएं उसका प्रणामी आया छे करोड लोग ऐसे निकले कि जिनका जन्म ही नहीं हुआ था लेकिन सरकारी दफ्तर में वो पैदा हो गए सरकारी दफ्तर में वो बड़े हो गए सरकारी कांगेज में उनकी शादी हो गई सरकारी कांगेज में वो विद्वा भी हो गए सरकारी कांगेज में वो बुड़े भी हो गए और रुपिय जाते थे कि छे करोड़ लोग अभी तक तो मैं डूंड पाया हूं कि छे करोड़ याने दस हिमाचल कि दस हिमाचल जैसे लोग देश में जो पैदा ही नहीं हुए थे लेकिन खजाने से उनके नाम पैसे जाते थे नब्वे हजार करोड़ रुपिया सरकारी खजाने से लगातार उनके यहां जाता रहता था अब मोदी ने सब बंद करवा दिया छे करोड़ लोगों के नाम निकाल दिये जो सही होगा उसको मिलेगा हक का मिलेगा और जो अब मुझे बताईए जो पैदा नहीं हुए खजाने से पैसा जाता था तो कोई तो होगा ने जिसके पास जाता होगा जाता होगा जाता होगा अब इनकी सब की दुकान बंद हो गई अब वो मोदी को जुठा बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे बोलेंगे उनकी चोरी बंद हो गई तो मोदी को चोर बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे उनको चोकीदार से डर लगने लगा है चोकीदार से डर लगने लगा चोरों की निंद हराम हो गई है कि चोकीदार सोने को तयार नहीं है चोकीदार चोरों को छोड़ने के लिए तयार नहीं है और इसलिए परेशानी है लेकिन आपके आफिरवाद है इन परेशानियों को भी परास करेंगे और देश में इमानदारी के प्रयास इमानदारी की सरकार इमानदारी का काम इसी को लेकर के आगे चलेंगे